स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज फ्रेंड्स मैं आपको तोरण पट्टी बनाना बताऊंगी और इसके देखिए हमने किनारे पत्ती का डिज़ाइन इसमें ऐड किया है। अब देख सकते हैं Green Colour से हमने इसको बनाया है और इसमें बीच में हमने ऑरेंज कलर से डिज़ाइन बनाया है और बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है फ्रेंड्स। इसको जब एक बार आप बनाना शुरू करेंगे तो जब तक ये पूरा नहीं बन जाएगा तब तक आप उठेंगे नहीं। बहुत ही आसानी से बनता है और बनाते समय आपको उबन भी नहीं आएगा। और यहाँ पे मैं दूसरे साइड से भी इसको दिखा दे रही हूँ। तो पत्ती देखिए दोनों साइड से ही सेम है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है देखने में। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल पे जो लोग नए आए हैं तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। आपको हमेशा मेरे चैनल पे नई नई डिज़ाइन सीखने को मिलता रहेगा फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स मैं इस तोरण पट्टी को बनाना शुरू करती हूँ। इस तोरण पट्टी को बनाने के लिए हमने यहाँ पे टू कलर का उलन लिया हुआ है और क्रोशिया देखिए two point five M M है और आप उलन कोई भी ले सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे चैन बनाऊंगी। तो एक चैन हमने बनाया, दो, तीन, चार। तो यहाँ पे देखिए चार चैन बना के फिर दो राउंड ऐसे धागा हम क्रोशिया में लपेटेंगे और इसके फर्स्ट वाले चैन में देखिए यहाँ से धागे को निकालेंगे और दो दो फंदा इसको बंद कर देंगे। एक साइड का ट्रिपल क्रोशिया है तो ये बन गया। अब इसके आगे हमें चैन बनाना है तो एक, दो और यहाँ पे तीन, तीन चैन बना के देखिए धागा इसे क्रोशिया में लेंगे और फिर यहाँ पे देखिए बीच में थोड़ा सा जगह है तो इसमें से हम धागे को निकालेंगे। तो चैन के बराबर हमें धागा क्रोशिया में लेना है। तो एक बार देखिए हमने निकाल लिया है। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये देखिए आठ। तो आठ बार धागा हमने ऐसे निकाला है क्रोशिया में देखिए सब धागा हमने ले लिया है। अब इसको बंद करना है तो इसके अंदर दो दो धागा रख के इसको हम बंद करेंगे। ये देखिए इस तरीके से इसके अंदर दो धागा रख के इसको बंद करना है। तो बहुत ही सिंपल है, ऐसे दो दो धागा इसको अंदर रख के बंद कर लेना है। और लास्ट में देखिए तीन धागा बचता है, एक साथ इनको हम बंद कर लेंगे। अब इसके आगे देखिए हम तीन चैन बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। तीन चैन बना के यहाँ पे देखिए धागे को हमें छोड़ देना है। अब हम दूसरा धागा लेंगे। तो यहाँ पे हम ग्रीन धागा यहाँ पे ले लिए हैं। अब हम पत्ती का डिजाइन बनाएंगे।
तो यहाँ से देखिए फ्रेंड्स, जो हमने तीन धागा इसमें देखिए बंद किया है लास्ट में, उसी के फंदे में हम यहाँ पे ग्रीन वाला धागा निकालेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें धागा निकाल लेना है। थोड़ी बड़ी साइज़ का, ज़्यादा बड़ी नहीं रहना चाहिए। फिर धागा क्रोशिया में लेके इसके नेक्स्ट वाले फंदे में यहाँ पे देखिए ऐसे धागे को निकाल लेंगे। फिर फिर धागा क्रोशिया में लेके फिर आगे देखिए जो ऊपर का फंदा है उसी में से हम धागे को निकाल रहे हैं। एक एक फंदे में से एक एक धागा निकालना है, तो यहाँ पे मैं निकाल ले रही हूँ। तो लास्ट तक यहाँ पे हमने धागे को निकाल के अब यहाँ पे इसके अंदर दो दो धागा रख के इसको बंद कर देना है। तो इसके अंदर देखिए दो धागा ही रख के इसको बंद करना है। लास्ट में तीन धागा बचेगा, एक साथ हम बंद कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से इसको बनाना है फ्रेंड्स। तो अब इसके आगे धागा थोड़ा सा हम खींचेंगे और ऐसे धागा क्रोशिया में लेंगे। और देखिए इसके जो फर्स्ट वाला फंदा है इसमें से हम धागे को निकालेंगे फर्स्ट वाले में से। ये देखिए इस तरीके से फिर धागा हम क्रोशिया में लेंगे। फिर यहाँ पे नेक्स्ट वाले फंदे में से एक धागा निकालना है। उसी तरीके से फिर एक एक फंदे में से एक एक धागा हम निकाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स हमने सभी फंदों में से निकाला है। अब देखिए जो यहाँ पे नीचे वाला देखिए येलो वाला है, इसके फंदे में से हमें एक बार धागा निकालना है। ये देखिए इस तरीके से निकाल के अब इसको हम बंद करेंगे। दो धागा इसके अंदर हमने रखा है बंद करते हुए। अब यहाँ पे फिर दो धागा इसके अंदर हमने रखा है बंद करते हुए। ये देखिए दो दो धागा में रखना है इसके अंदर। इसी तरीके से मैं लास्ट तक बना ले रही हूँ। अब यहाँ पे धागे को हमें छोड़ देना है। ये देखिए ये ग्रीन वाला जो पत्ती है फ्रेंड्स ये देखिए बन चुका है। अब यहाँ पे इस तरीके से हम पलट लेंगे। तो पलटने के बाद अब हम ऑरेंज कलर का जो धागा है इससे हम बनाएंगे। ग्रीन वाला धागा छोड़ देना है यहाँ पे। ये देखिए इस तरीके से हमने चैन बनाया था पहले से ही। ये देखिए जो नीचे का चैन है इसके अंदर से हम धागे को निकालेंगे। तो चैन देखिए हमने पहले से ही यहाँ पे तीन रखा था, तो उसी के बराबर हम धागा इसके अंदर से निकालेंगे। यहाँ पे हम आठ राउंड धागा निकाल लेंगे। तो धागा हमने आठ राउंड निकाल लिया है। अब देखिए इस तरीके से धागा लेके और यहाँ पे जो हमने देखिए नीचे पे ये चैन बनाया है इसी के फंदे में हम इसको बंद करेंगे। ये देखिए इस तरीके से बंद करते हुए दो धागा हमने इसके अंदर रख लिया है। अब यहाँ पे देखिए फिर दो धागा इसके अंदर रखेंगे। तो इसी तरीके से दो दो धागा रख के इसको हम पूरा बंद कर लेंगे।
लास्ट में तीन धागा रहता है, एक साथ बंद कर लेंगे। फिर ऊपर की साइड देखिए यहाँ पे तीन चैन बना लेना है। अब यहाँ पे धागे को हम छोड़ देंगे। अब ग्रीन वाला हम यहाँ पे धागा लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए ग्रीन धागा हमें पीछे की साइड से इसको देखिए आगे करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम धागे को पीछे की साइड से आगे लाएंगे। तो यहाँ पे मैंने जो तीन फंदा देखिए बंद किया था लास्ट में, इसी के फंदे में क्रोशिया को डालना है। ऊपर वाला जो फंदा है देखिए इस तरीके से। अब यहाँ से ग्रीन वाला हम धागा निकालेंगे। तो यहाँ से देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम ग्रीन वाला धागा इसके अंदर निकाल लेंगे और जो ग्रीन वाला धागा है इसको थोड़ा सा टाइट कर लेंगे ताकि थोड़ा टाइट हो जाए। देखिए इस तरीके से धागा निकाल लेना है और ज़्यादा बड़ा नहीं खींचना है, बस थोड़ा ही। फिर धागा लेके क्रोशिया में आगे यहाँ पे देखिए नेक्स्ट वाला जो फंदा है इसमें से फिर हम धागे को निकालेंगे। एक एक धागा हमें निकालना है और सब धागा क्रोशिया में लेना है इस तरीके से। तो यहाँ पे लास्ट तक हम इसको निकाल लेंगे और यहाँ पे दो दो धागा अब रख के इसको बंद करेंगे। तो जैसे फर्स्ट वाली हमने पत्ती बनाया था सेम वैसे ही इसको भी बना लेना है। अब यहाँ पे देखिए थोड़ा सा धागा खींच के और जो फर्स्ट वाला देखिए फंदा है इसमें से भी हमें धागे को निकालना है और यहाँ पे देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में से फिर धागे को निकालना है। तो एक एक धागा हम यहाँ पे निकाल ले रहे हैं। तो यहाँ पे धागे को हमने निकाल लिया है। अब ऑरेंज वाला देखिए जो फंदा है इसमें से हम धागे को निकालेंगे और दो दो फंदा इसको हम बंद करेंगे। तो लास्ट तक ऐसे ही बना लेना है इसको। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे धागे को अब छोड़ देना है। अब इसको हम पलट लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको पलट भी लिया है। अब यहाँ पे ये जो पत्ती का आकार है देखिए बन रहा है। अब इसके आगे हम ऑरेंज कलर से डिजाइन बनाएंगे, जो बीच का हम डिजाइन यहाँ पे बनाते हैं। और इसमें हमने तीन चैन पहले से बना के रखा था। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से धागा क्रोशिया में लेना है। अब यहाँ पे देखिए इसको खोलेंगे, यहाँ पे देखिए बीच में इसके जगह है, ये जो यहाँ पे देखिए चैन है इसी के बीच से हम धागे को निकालेंगे। यहाँ से देखिए चैन के बराबर हमें धागा निकालना है। और यहाँ पे देखिए आठ राउंड ऐसे धागा हम निकाल लेंगे चैन के बराबर। आठ राउंड धागा हमने निकाल लिया है। यहाँ से देखिए एक दो तीन चार, चौथे वाले फंदे में से देखिए यहाँ से हम क्रोशिया को डाल के और धागा यहाँ से निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें बंद करना है। तो इसको हमने बंद कर लिया। अब इसके अंदर हम दो धागा रखेंगे। ये देखिए जो हमने धागा निकाला है उसको यहाँ पे रखेंगे इसके अंदर। अब यहाँ पे बंद करते हुए फिर इसके अंदर हम दो धागा रखेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से दो दो धागा रख के इसको बंद कर लेना है।
और लास्ट में तीन धागा रहता है, एक साथ बंद करके फिर ऊपर की साइड हम तीन चैन बना के धागे को छोड़ देंगे। अब ग्रीन वाला धागा हमें पीछे से ही लेना है यहाँ पे, ये देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पे धागे को देखिए जो हमने तीन फंदा बंद किया है फ्रेंड्स, ऑरेंज कलर में देखिए यहाँ पे तीन फंदा हमने इसमें बंद किया था, उसी में से हम क्रोशिया को डाल के और यहाँ से देखिए धागे को निकालेंगे जो ग्रीन वाला धागा है। ये देखिए इस तरीके से निकाल लेना है, थोड़ा सा बड़ी साइज के, ज़्यादा बड़ी ना रहे, थोड़ा ही रहे। अब देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में से धागे को निकालेंगे तो यहाँ पे एक एक धागा हमें एक एक फंदे में से निकाल लेना है। तो धागे को यहाँ पे हमने निकाल लिया है। अब देखिए जिसमें से हमने ऑरेंज कलर का धागा निकाला था उसी के फंदे में से हम धागे को निकाल के और दो दो फंदा फिर यहाँ पे बंद करेंगे। तो लास्ट तक इसको बंद करके ये देखिए बन गया। फिर हम फर्स्ट वाले फंदे में से धागे को निकालेंगे, ये देखिए, और आगे नेक्स्ट वाले फंदे में से, तो सभी फंदों में से एक एक धागा निकालना है। तो मैं यहाँ पे निकाल ले रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स लास्ट तक हम धागा निकाल लेंगे। अब यहाँ पे देखिए ऑरेंज कलर जिसमें से हमने निकाला था उसमें से भी हमें निकालना है। अब एक धागा हम और आगे से निकालेंगे, यहाँ पे देखिए इसमें से। तो यहाँ पे मैंने एक धागा ज़्यादा निकाला है, वो इसलिए कि ताकि जो पत्ती का नीचे का भाग रहे थोड़ा सा पतला रहे, इसीलिए मैंने यहाँ पे एक धागा ज़्यादा लिया है। अब दो दो फंदा इसको बंद कर देना है। बंद करने का तरीका वही रहेगा फ्रेंड्स, दो दो धागा रख के इसको बंद करना है। तो इसको मैं पूरा बना ले रही हूँ लास्ट तक। लास्ट में तीन धागा रहता है, इसको एक साथ बंद कर लेना है। अब धागे को यहाँ पे हम छोड़ देंगे। तो देखिए पत्ती का हमारा यहाँ पे देखिए नोकीला टाइप बन गया है, इसीलिए हम एक धागा एक्स्ट्रा हमने बढ़ा दिया था। तो जैसे हमने इसको बनाया सेम वैसे दूसरे साइड भी हम बनाएंगे। तो पहले बीच का डिजाइन फ्रेंड्स यहाँ पे बना लेना है, तब हम पत्ती का डिजाइन बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए तीन चैन है, पहले से ही हम बना लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमें हटा लेना है, यहाँ जगह रहेगा, इसमें से हम धागा निकालेंगे। तो चैन के बराबर यहाँ पे आठ राउंड धागा निकाल लेना है। बहुत ही सिंपल डिजाइन है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितने आसानी से बन जा रहा है। और वीडियो को आप पूरा देखें ताकि आपको समझ में आए।
तो यहाँ पे मैंने देखिए धागा निकाल लिया। अब चौथे वाले फंदे में यहाँ पे देखिए इसमें हम इसको बंद करेंगे, दो धागा रख के इसको बंद करना है। अब सेम ऐसे ही दो दो धागा रख के इसको हम पूरा बंद कर लेंगे। सभी फंदों को हमें उसी तरीके से बंद कर लेना है। ऊपर की साइड तीन चैन बना लेंगे। अब धागा यहाँ पे हमें छोड़ देना है। अब ग्रीन वाला धागा लगाएंगे तो नीचे की साइड से यहाँ पे देखिए धागे को आगे कर लेना है। अब यहाँ पे देखिए जो तीन फंदा हम बंद करते हैं उसी के फंदे में ऊपर वाला जो फंदा है उसी में क्रोशिया को डाल के अब यहाँ से ग्रीन वाला धागा हम देखिए यहाँ से निकालेंगे। इस तरीके से धागा में निकाल लेना है। अब देखिए ऐसे धागा लेके क्रोशिया में फिर इसके नेक्स्ट वाले फंदे में से धागे को निकालेंगे। तो सभी फंदों में से एक एक धागा निकाल के क्रोशिया में लेंगे। अब यहाँ पे देखिए हम धागा निकाल के दो दो फंदा इसको बंद कर रहे हैं। तो लास्ट तक ऐसे ही बना लेना है इसको। अब इसके आगे देखिए ऊपर वाले फंदे में से एक एक धागा निकालेंगे। तो सभी फंदों में से हम धागे को निकाल ले रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए नीचे वाले फंदे में से धागे को निकालेंगे। यहाँ पे देखिए एक फंदा हम ज़्यादा जो निकालते हैं, अब इसको निकाल के दो दो फंदा इसको बंद करेंगे। तो यहाँ पे दो दो फंदा बंद करते हुए हम लास्ट तक बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ये बन गया है, हमने पत्ती का ये देखिए डिजाइन बना लिया है। अब इसको मैं सीधा करके दिखा रही हूँ, ये देखिए। अब इसके आगे फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए बीच का डिजाइन पहले बनाना है, जो ऑरेंज कलर से मैं यहाँ पे बनाती हूँ। तो आठ राउंड देखिए मैं यहाँ पे धागा निकाल के तो यहाँ पे बंद कर लेंगे। उसके बाद Green Colour से हम पत्ती बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ये दोनों साइड से पत्ती का डिजाइन देखिए बन रहा है। इसी तरीके से पत्ती बनेगा। तो आप देख सकते हैं बहुत ही सिंपल है इसको बनाना, पत्ती का जो डिजाइन है फ्रेंड्स। तो मैं इसको आगे बना ले रही हूँ थोड़ा सा और। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमने तोरण पट्टी को बना लिया है। आप देख सकते हैं दोनों साइड से पत्ती का डिजाइन बहुत ही खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स। आप इसको ज़रूर ट्राई करें और बना सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट में बताएं फ्रेंड्स हमारा वीडियो आपको कैसा लगता है। फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में। Thank you.